जय माँ दुर्गे। आप सभी को शारदीय नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। माता रानी आप सभी पर कृपा करें, आप सभी की मुरादें पूरी करें। आज की इस वीडियो में जानिए साल 2023 में शारदीय नवरात्रि कब से प्रारंभ है, कब समाप्त है, कलश स्थापना का और कलश विसर्जन का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। नवरात्रि के नौ दिन भक्त धूमधाम से माँ भगवती के नौ रूपों की पूजा करते हैं और इन दिनों की गई पूजा को माँ भगवती बहुत आसानी से स्वीकार कर लेती हैं। जिसकी जैसी कामना हो, जिसकी जैसी इच्छा हो, उसे पूर्ण करती हैं और सभी भक्तों के दुख भी दूर करती हैं। नवरात्रि के इन नौ दिनों में भक्त बहुत खुशी से माँ दुर्गा के अलग अलग रूपों की पूजा करके माँ का प्रिय भोग अर्पित करते हैं और श्रद्धापूर्वक व्रत करते हैं। यदि व्रत ना कर पाएँ तो नौ दिन की पूजा भी आप शुद्ध सात्विक मन से कर सकते हैं। इन नौ दिनों के दौरान आपके घर में केवल शुद्ध सात्विक भोजन ही बनना चाहिए। साल 2023 में इस बार शारदीय नवरात्रि प्रारंभ होंगी 15 अक्टूबर रविवार से। इसी दिन प्रतिपदा तिथि भी है और समाप्त होंगी 24 अक्टूबर मंगलवार को। कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त रहेगा 15 अक्टूबर रविवार को सुबह छह बजकर अट्ठाईस मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक, जिसमें से कि अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर उनचास मिनट से बारह बजकर पैंतीस मिनट तक रहने वाला है, जो कि बहुत उत्तम होता है। कलश विसर्जन, दुर्गा विसर्जन होगा 24 अक्टूबर मंगलवार को। इस दिन दशमी तिथि है, दशमी तिथि के दिन ही विसर्जन किया जाता है। इसी दिन विजयादशमी का पावन पर्व भी मनाया जाएगा। कलश विसर्जन आप कर सकते हैं 24 अक्टूबर मंगलवार को सुबह छह बजकर बत्तीस मिनट से दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट तक। ध्यान रखें कि कभी भी सूर्यास्त के बाद या सूर्योदय से पहले विसर्जन नहीं किया जाता है। इस बार नवरात्रि की कोई भी तिथि कम या बड़ी भी नहीं है और आपको नवरात्रि के पूरे नौ दिन पूजा के लिए मिलने वाले हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।